आज हम आएं अपने बालों को स्मूधनिंग कराने के लिए आप देख सकते हैं आपर जो पहला स्टैप होता है वह होता है हेर वाशिंग का जो अभी चल रहा है और अब आगे आगे जो भी होता जाएगा हम आपको बताते जाएंगे इस व्लॉग में अभी बालों का ब्लो ड्रायर हो गहा है अच्छी तरह से बाश करने के बाद जो यह सेकंड स्टैप आती है और वहां पर मेरे बालों के हलत बहुत कतरनास होरी है अभी आप देख सकते हैं बहुत सा अरे स्प्लीटेंज प्लस बीजिसम ब्रेकेश है अगे तो आपके कि काम बेंस पफिए है विजिसमे आपके स्टैंग शुड्द से से स्टैंगły करनार का देख और यहं बンके स्टैंग दान्या says Jr. कि अजय को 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 आएज में आजवा को अजय के लिए प्रिटी नो अजय की अजय किया हुआ है और अजय को दिखाएंगे थोड़ी बेर में अजय का फाइनल लुक कि अजय को है अगर वार के नगार हो स्की आ करड़ित करें, भकटरों के वारे सिर्साम प्रयूर्ट में बस्क्राइब। आज पमेर वह अगर दाट आения के अगार अग्लोर्यूर है अगर्धित करें तो उसे स्टाइलिस्ट पंकर जी तो चलिए इनसे जानते हैं कि after smoothing, बालों की किस तरह से केर करनी चाहिए तो चलिए पंकर जी से करें कुछ बादचे सर तो तो आप बताएं कि अब ज़से मने जो योगा ग्लास लेते हो पुष्वेट वगएरा होता है इसलिए वो देंदर वगएरा होता है तो जैसा कि आपने सुना कि अभी हमको पंगर जीन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता है कि आपके बालों में पसीना आने की वएसे जो डांडरु बनता है काफी सारा धूल अगर दूल मिट्टी वगएरा भी तो आपने सुना यह कितने इंपॉर्टेंट बात बताईए कि बिसीतली लोगों को पता नहीं होता है कि आपका अगर स्केल्प साफ नहीं है अगर धूल मिट्टी है और पसीना अगर आप सूक जाता है प्रोपर हेर वाश यहां प्रोप चैंपू कंडिशनर नहीं होता है तो इसकी कंडिशनर भी इसकल्प पे यूज नहीं करना है अनली फॉर लेंगें यह सेक्सन तो एंट शक्टर को अगर अगर आपनाय उसकर रहे हो तो बहुत अच्छी बात मास्क अगर अगर इसकल्प भी लगता है तो पॉस्टी और आजकल जो जिसे हेर सीरम लगाया जाते हैं तो अगर आप नो इसके की हैर से यूज़ करते हैं कोई साथ भी ब्रांड हो जैसके मैं एक्रिक्स हो गया लोगया वेला यह सोच को कोई सब्सक्राइब आप यूज़ कर सकते हो बैट उसके रिजल्ट बहुत अच्छे आपको हेट से प्रोटेक्शन देगा प्लस में आपको डशना वगरा जो भी सब्सक्राइब अच्छा मतल किसम कल भी आपको काफी सारी जानकानिया देंगे आप देख सकते हूं मेरे बालों को पुरा लुक ही बदल चुका है मैं जी थे और स्प्लिटेंस थे बालों में और ब्रेकेज हैर थे जो पूरी चेंग हो चुके है तो आप दिखते हम ड्रेस अप करते हैं जिस तरह से हम तयार होते हैं मेकप करते हैं तो विडाउट यूर एर एर लुक विडाउट यूर पर्फेक्ट यूर लुक यूर लुक इस नॉट कंपली जिसा कहा जाता है और इनके सार्दून पर बहुत इंपॉर्ड़न चीज हूं पर लिखी जो मैने देखी थी अ लाइज पर्फेक् कियो ना हो जाएं कितना भी मेकप ड्रेसिंग सब कुछ कियो ना कर लें बट विडाउट यूर है लुक यूर लुक इस नॉट कंपली तो मेरी खाल से सभी को करा ना चाहिए एक बाला है अगर आपको रिक्वार्मेंट है तो तो अपने हैं स्टाइलिस से पूछें उसके बात आपके बालों के टैक्शन के अखॉर्डिक आपको जो सजेशन दे आपको करो बालों के केर करो क्योंकि नेखो यार 50-60% लुक ना इसी का अग्दा है ओके सो आज के लिए इतना ही ओक जाए